बात करते हैं बड़ी खबर के साथ। Samajwadi Party के महासचिव रामगोपाल यादव जिस rameshwar yadav के लिए पैरवी कर रहे हैं, वो न सिर्फ प्रशासन के लिस्ट में कई अपराधों में शामिल है, बल्कि rameshwar yadav और उनके भाई पर बड़ी संख्या में केस भी दर्ज हैं। rameshwar yadav और जुगेंद्र यादव पर नब्बे नब्बे केस दर्ज हैं। इसके अलावा प्रशासन अभी तक दोनों भाइयों की सौ करोड़ की संपत्ति जब्त कर चुका है और साथ ही कई अवैध निर्माण और अवैध कब्जों पर बुलडोजर भी चलाया जा चुका है। तो एटा एस पी के पूर्व एम एल ए और भाई पर शिकंजा कसता गया। जुगेंद्र यादव पर नब्बे से ज्यादा केस दर्ज हैं, rameshwar yadav पर भी नब्बे से ज्यादा केस दर्ज हैं। अब तक सौ करोड़ की संपत्ति जब्त हो चुकी है। सवाल ये खड़ा हो रहा है कि माफिया की पैरवी क्यों की जा रही है Samajwadi Party के वरिष्ठ नेता रामगोपाल यादव की तरफ से। ये सवाल इसलिए क्योंकि एक तरफ माफियाओं पर लगातार एक्शन लिया जा रहा है, उनकी अवैध संपत्ति पर बुलडोजर चल रहा है, सरकारी संपत्तियों पर जहां जहां उन्होंने कब्जा किया है उन संपत्तियों को मुक्त करवाया जा रहा है और इन सब के बीच प्रोफेसर रामगोपाल यादव माफिया की पैरवी करते हुए नजर आए। और हमारे सहयोगी अजेंद्र इस वक्त हमारे साथ जुड़ चुके हैं। अजेंद्र, और क्या जानकारी आपके पास?
मैं आपको बता दूं, ये पूरा मामला एटा जिले के पूर्व Samajwadi Party के एम एल ए हैं rameshwar singh yadav और उनके भाई हैं जो पूर्व जिला पंचायत अध्यक्ष हैं और पिछले चार बार से लगातार जिला पंचायती का जो अध्यक्ष पद है उन्हीं के पास रहा है। आज की डेट में उनकी पत्नी रेखा यादव जिला पंचायत अध्यक्ष हैं और उनके भाई हैं, उनके भाई की पत्नी है जो ब्लॉक प्रमुख उनके बेटे हैं। तो ऐसे मिला के लगभग परिवार के लगभग सभी सदस्यों पर उनके मुकदमे दर्ज हैं और इन दोनों पर पूर्व भारतीय Samajwadi Party के पूर्व जो है जिला पंचायत अध्यक्ष जो रहे हैं वो और तुम्हारे विधायक, इन पर लगभग नब्बे से अधिक मुकदमे दर्ज हैं। उनके परिवारजनों पर भी मुकदमे दर्ज हैं। गैंगस्टर का मुकदमा भी दर्ज है और rameshwar yadav को पुलिस ने गिरफ्तार कर जेल भी भेजा भेज दिया है, लेकिन जुगेंद्र यादव अभी भी फरार चल रहे हैं।
ठीक, बहुत शुक्रिया आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए और जानकारी हम तक पहुंचाने के लिए।
जी।
वहीं से लेकर डिप्टी सी एम केशव प्रसाद मौर्य ने ट्वीट कर निशाना साधा है। उन्होंने लिखा है कि जानबूझकर akhilesh yadav जी, आप और आपकी पार्टी ने गरीब, दलितों, पिछड़ों, आदिवासियों को सदैव धोखा दिया है, गुंडे, माफियाओं, अपराधियों को संरक्षण दिया है, उसमें आज एक महिला को धोखा देने का कार्य भी कर लिया है। तो डिप्टी सी एम केशव प्रसाद मौर्य का पलटवार ट्वीट के जरिए उन्होंने पूर्व की akhilesh yadav सरकार को निशाने पर लिया, आरोप लगाया कि हमेशा ही गुंडे और माफियाओं और अपराधियों को संरक्षण दिया गया, उसमें आज एक महिला को धोखा देने का कार्य भी कर लिया गया। जानबूझकर akhilesh yadav जी, आप और आपकी पार्टी ने गरीबों, दलितों और पिछड़ों के साथ सदैव धोखा किया।